जिला बिलास्पुर के गुमार्मी विधानसबा क्षित्र के बिधायक राजेंदर गयत ने मंत्रीपत की शपत ग्रहन करने के पश्चात ही गुमार्मी विधानसबा क्षित्र के लोगों में खुशी के लहर दोड़ पड़ी है पुरे बिधान सबा क्षेतर के लोगों ने अपने अपने तरीके से इस खुशी के पल को सरहा है कि एक गुमार्मी के डड़ुआ गाउं के किसान का बेटा मंत्री पत से नवाजा गया है बे अविश्वसनी एक्षन है गुमार्मी शहर के गांदी चौंग पर युवाओं के दोरा नारे लगा कर पटा के फोर्ट कर और मिठाई बांट वर खिला कर इस खुशी के पल को यादगार बनाए गया है गुमार्मी विधानसबा क्षेतर के बहुत ही ज्यादा गर्ग समर्थक बेशक इस अविश्वसनी एक्षन को यादगार बनाने के लिए शिमला पहुँश गये हैं तिथा गर्ग का परिबार भी शिमला में ही है गर्ग के लिए जो कल तक इर्श्या पाले हुए थे बेबी आज अपने तरीके से बधाई संदेश दे रहे हैं गुमार्मी की जनता के लिए एतिहास एक दिन दहा है कि आज तक गुमार्मी विधानसबा क्षेतर से ना कोई उमीदबार रिकॉर्ड 10,435 बोटों से जीता है और ना ही मंत्रीपत मिला है गर्ग शुरू से ही पढ़ाई के क्षेतर में अच्छे रहे हैं तथा MSC बोटनी से गोल्ड मेडल हासल किया है तथा अखिल भारती विद्यारती परशत से कटर समर्थकों में से एक हैं गुमार्मी विदानसवा क्षेतर के लिए बिकास की नई परिभाशा लिखने बाले गर्ग मंत्रीपत मिलने के बाद अब समूचे परदेश का बिकास करवा कर नई काथा लिखेंगे लोगों के लिए बहुत ही सुकदाई होगा यह बुस्मस्त गुमार्मी विदानसवा के लोग और युवा मोच्षा गंणनिया विधायक राजिंदर गर्ग जी को मंत्री वन्ने के व्लक्स पर बहुत वो तखादिक विधाई और अभिनंदन करता है गुमार्मी विधानसवाक सेतर के लिए लोगों के लिए बहुत ही खुशिक एक सड़ हैं आज के इतिहास में आज तक गुमार्मी विधानसवाक सेतर से कोई भी विधायक मंत्री नहीं रहा है जब से मुख्यमंत्री जैराम ठाकुर जी की अध्यक्सता में सरकार बणी है तब से गुमार्मी विधानसवाक सेतर को पहले ही विधायक की गति मिली हुई है लेकिन आने वाले समय में अब मंत्रीपत की जिम्मेदारी विधायकर जी को मिली है तो गुमार्मी में विकास के लिए चार चांद लग जाएंगे इससे गुमार्मी के लिए इससे बड़ी खुशी की बात कोई नहीं हो सकती